Hello student, good evening, स्वागत है आपका टारगेट बायोलॉजी में। मैं Ashish sir आज आपका फिर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमने आपको पिछले लेक्चर में पढ़ाया था, ठीक है, कि इनफर्टिलिटी क्या होता है, ठीक है, यानी बंध्यता या बांझपन क्या होता है, ठीक है साथियों। तो आज हम लोग उसके आगे डिस्कस करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बायोलॉजी के क्लास ट्वेल्थ, ठीक है, जो चैप्टर मैं आपको डिस्कस करा रहा हूँ रिप्रोडक्टिव हेल्थ की, ठीक है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ से दोस्तों कुछ साठ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, हम उनके बारे में अभी डिस्कस कर रहे हैं, तो हम आज उसी पे चर्चा करेंगे। और मैंने कल बताया था कि आपको एक दो लेक्चर लगेगा इस टॉपिक को ख़त्म करने में, तो हम इसके ऊपर चर्चा करके तब हम अगले टॉपिक को डिस्कस करेंगे या जो भी आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, ठीक है। और लाइक कमेंट शेयर करते रहिएगा, ठीक है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए आज हमें पढ़ना क्या है, आज हम दो टॉपिक आपको अभी फ़िलहाल यहाँ पढ़ाएंगे कि सेरोगेट माँ क्या होती है और हम आपको पढ़ाएंगे उल्बभेदन क्या होता है, यानी amniocentesis क्या होता है। हम इस दो टॉपिक को अभी डिस्कस करने वाले हैं प्रेजेंट में कि यह दोनों चीज़ें क्या होती हैं, ठीक है। तो देखो, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि सेरोगेट माँ क्या होती है, ठीक है, और एक ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि उल्बभेदन या amniocentesis क्या होता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपके यूपी बोर्ड एग्ज़ाम में कह सकते हो आप, या यूँ कह लो कि आ, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपको यह क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं कि इसमें हमें पढ़ना क्या है, जानना क्या है, तो हम देख लेते हैं, ठीक है। अगर हम सरोगेट माँ की बात कर लें, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिख रखा है सरोगेट माँ को, ठीक है, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है, और नोट्स यहाँ से बना लीजिएगा, ठीक है, आपको यहाँ से साफ साफ दिख रहा होगा, ठीक है। अगर आपको चीज़ें क्लियर नहीं हो पाएंगी तो आप हमको बताइएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे डेफिनेशन क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है कि सरोगेट माँ में कह रहा है कि कुछ स्त्रियों में निषेचन की क्रिया सामान्य रूप से हो जाती है, ठीक है ना, यानी कि निषेचन की क्रिया सामान्य रूप से हो जाती है। इसका मतलब है कि उस स्त्री में उसका जो ओवरी है, यानी जो अंडाशय है और जो उसका फैलोपियन ट्यूब है, ये दोनों क्या है, सही है, ठीक है। और आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है लेकिन कुछ कारणों से भ्रूण का परिवर्धन नहीं हो पाता है। शायद हो सकता हो कि उस स्त्री में क्या हो, जो उसका यूट्रस हो, उसके यूट्रस में जो हमारा युग्मनज बन रहा है, यानी जो मारूला ब्लास्टुला बन रहा है, इसका इम्प्लांटेशन ही ना हो रहा हो, ठीक है, हमें नहीं पता है, ठीक है। या यूं भी हो सकता है कि कोई ऐसी स्त्री हो जो स्त्री गर्भधारण नहीं करना चाहती हो, ठीक है, इच्छुक नहीं हूँ कि मैं गर्भधारण नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन फिर भी मैं बच्चे को जन्म देना चाहती हूँ। आप समझ रहे हैं ना? वो मैं कह रहा हूँ आपको कि ऐसी बहुत सी स्त्रियाँ हैं जो क्या कर रही हैं कि हम गर्भ को धारण करना नहीं चाहते हैं, फिर भी अपने बच्चे की माँ कहलाना चाहते हैं कि हमारा ही बच्चा हो, ठीक है ना। तो इस केस के लिए क्या करते हैं, हम सेरोगेट माँ का यूज करते हैं, ठीक है। सेरोगेट माँ में हमने आपको बताया कि मान लीजिए कि ऐसा हो सकता है कि कुछ स्त्रियों में निषेचन क्रिया सामान्य रूप से हो, लेकिन कुछ कारणों से भ्रूण का परिवर्धन न हो। ये तो मान लीजिए उस स्त्री के लिए है जिस स्त्री में भ्रूण का परिवर्धन नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ स्त्री में ऐसा भी है कि वह स्त्री चाहे तो कि उस स्त्री में सब कुछ सामान्य हो, उसका ओवरी भी सामान्य हो, उसका फैलोपियन ट्यूब भी समान हो, उसका सर्विक्स भी समान हो, उसका यूट्रस भी समान हो, सब कुछ सामान्य हो, लेकिन फिर भी वह चाहे तो अपने बच्चे को किसी अन्य महिला के गर्भ में क्या कर सकती है, ठीक है, वहां से वो बच्चा पैदा हो सकता है। तो ये कैसे होता है, इस चीज़ को हम सीखेंगे यहाँ, ठीक है दोस्तों। तो आइए देखते हैं। फिर हमने कहा कि होता क्या है, तो हमने कहा यहाँ तक आप समझ गए कि भ्रूण का परिवर्तन नहीं हो पाता है। अब देख लीजिए, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है, जो स्त्री होता है उसका अंडाणु और उसके पति का शुक्राणु, यानी जो स्त्री, जिस स्त्री में ओवम बन रहा है और निषेचन हो रहा है, उस स्त्री का हम क्या ले लेंगे, एग सेल यानी अंडाणु ले लेंगे, और उसके हस्बैंड यानी उसके पति का हम क्या ले लेंगे, शुक्राणु ले लेंगे, ठीक है। इन दोनों को लेने के बाद हम क्या करेंगे, टेस्ट ट्यूब में यानी कि पात्रे निषेचन करवाएंगे, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करवाएंगे। कल ही मैंने आपको पढ़ाया इन विट्रो फर्टिलाइजेशन क्या होता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कराएंगे। फिर हमने आपको बताया था कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कितने प्रकार का होता है, ठीक है। जब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन हम करवाएंगे, देखिए क्या करा हमने, हमने उसके पति का शुक्राणु को लेकर निषेचन कराया जाता है। यहाँ तक समझ में आया? यानी हमने क्या किया, उस स्त्री का अंडाणु ले लिया और उसके पति का शुक्राणु लेकर हमने क्या कराया दोस्तों, निषेचन कराया। और निषेचन के बाद जब 32 कोशिका वाले भ्रूण का विकास हो जाता है, यानी जो युग्मनज बना, देखिए कैसे, मान यह मान लीजिए कि यह क्या है, अंड कोशिका है, यानी यह क्या है, अंडाणु है, और यह क्या है, यह क्या है, शुक्राणु है, यह अंडाणु है और यह क्या है दोस्तों, शुक्राणु है। अब यह दोनों जब निषेचित करेंगे तो क्या बना लेंगे, यह जाइगोट का फॉर्मेशन कर लेंगे, यानी युग्मनज का क्या कर लेंगे, निर्माण कर लेंगे। और यह युग्मनज क्या करता है, तेजी से डिवाइड करता है, पहले एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस कोशिका का क्या करता है, निर्माण करता है। जब बत्तीस कोशिका वाले भ्रूण का निर्माण हो जाता है, विकास हो जाता है, तो इस अवस्था में ही किसी अन्य इच्छुक स्त्री के गर्भाशय में इस भ्रूण को प्रत्यारोपित कर दिया जाता है।
नहीं समझ में आपको? यानी जब हमारा भ्रूण बत्तीस कोशिका का बन जाएगा तो हम क्या करेंगे, उस भ्रूण को उठाकर, यानी उस भ्रूण को हम लेकर किसी अन्य इच्छुक, जो स्त्री, मतलब जो स्त्री जिसका हमने ओवम लिया है उसके शरीर में नहीं, किसी अन्य इच्छुक स्त्री में, जो स्त्री यह चाहती हो कि हम इनके बच्चे को अपने गर्भ में पालेंगे और इनके बच्चे को हम जन्म देंगे, ठीक है, उस स्त्री के अंदर हम भ्रूण को क्या कर देंगे, प्रत्यारोपित कर देंगे, ठीक है। अब डिपेंड्स क्या है, बत्तीस कोशिका है दोस्तों, तो बत्तीस कोशिका जब बन जाती है तो हम इसको कहाँ प्रत्यारोपित करते हैं, तो हम इसको यूटेराइन में प्रत्यारोपित करते हैं, यानी गर्भाशय में हम इसको क्या कर देंगे, प्रत्यारोपित कर देंगे। जब हम इसको गर्भाशय में प्रत्यारोपित कर देंगे तो यह गर्भाशय की भित्ति से क्या करेगा, जुड़ जाएगा, ठीक है, ठीक है। अन्य इच्छुक में, अन्य इच्छुक स्त्री के गर्भाशय में प्रत्यारोपित कर दिया जाता है तो उसी स्त्री को हम क्या कहते हैं, सेरोगेट माँ कहते हैं, ठीक है। उसी स्त्री को हम क्या कहते हैं, सेरोगेट माँ कहते हैं। किसको, जो दूसरी स्त्री है, जो क्या कर रही है, जो अपने अंदर, जो अपने गर्भाशय में उस बत्तीस कोशिका के भ्रूण को क्या कर रही है, प्रत्यारोपित करवा रही है, उसी स्त्री को हम क्या कहेंगे, सरोगेट माँ कहते हैं, ठीक है। इस तरीके से क्या होगा, जो सरोगेट माँ होगी वह एक स्वस्थ बच्चे को जन्म देगी और वह बच्चा किनका कहलाएगा, तो जो दंपति थे उनका, ठीक है। इस तरीके से वह स्त्री भी क्या कहलाएगी, अपने बच्चे की माँ कहलाएगी, ठीक है दोस्तों। तो यह रहा आपके सामने क्या, सरोगेट माँ का टॉपिक। सरोगेट माँ पूछती है, अगर आपसे सरोगेट माँ क्वेश्चन पूछे तो आप इतना लिख दीजिए, आपको टोटल नंबर मिल जाएगा, ठीक है। आइए दूसरे क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है दोस्तों, ठीक है। ये भी एक क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं कहूँगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है उल्बवेधन या amniocentesis कह रहा है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, जब आप भ्रूण का विकास पढ़ेंगे, ठीक है, जब भ्रूण परिवर्धन दूसरा चैप्टर है आप पढ़ेंगे तो देखेंगे उसमें क्या होता है, ठीक है। एम दो तीन कैविटियाँ होती है, जैसे एमनियन होता है, कोरियन होता है, एलेंटोइस होते हैं, ठीक है। उसी में कैविटी है, उसका नाम क्या होता है, एमनियोटिक कैविटी। उस एमनियोटिक कैविटी में एमनियोटिक फ्लूइड होता है, ठीक है। तो पहले हम इसको समझ लेते हैं कि यह लिखा क्या गया है। हम कहेंगे कि इस तकनीक का उपयोग गर्भावस्था में भ्रूण के सभी उपापचय क्रियाओं की जानकारी के लिए किया जाता है। क्या बोला गया दोस्तों कि इस तकनीक का उपयोग, इस तकनीक का उपयोग गर्भावस्था में भ्रूण की सभी कोशिका, सभी उपापचय क्रियाओं की जानकारी के लिए किया जाता है। यानी गर्भ में जो भ्रूण है, ठीक है, उसमें जो सभी क्रियाएं हैं, ठीक है, उसको, या एक दूसरा डेफिनेशन देख लीजिए, यहाँ लिखा गया है, ब्रैकेट में लिखा गया है कि जन्म से पूर्व यानी जन्म से पहले गर्भ के रोग निदान को हम क्या कहते हैं, उल्बबेधन कहते हैं, यानी amniocentesis कहते हैं। यानी हमारे पास एक ऐसी टेक्निक है जिसके द्वारा हम पता लगा सकते हैं कि हमारे जो गर्भ में, ठीक है, जो बच्चा है वह क्या है, उसमें कोई डिजीज़ नहीं है या वह पूरी तरीके से स्वस्थ है कि नहीं है। हम यह क्या कर सकते हैं, हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। किसके द्वारा पता लगाएंगे, तो हम amniocentesis के द्वारा क्या करते हैं, पता लगा लेते हैं, ठीक है। जैसे देखिए आगे क्या लिखा गया है, आगे लिखा गया है कि जो भ्रूण या गर्भ होता है वह एक एमनियोटिक फ्लूइड में तैरता रहता है, यानी एमनियोटिक द्रव्य में वह क्या करता है, तैरता रहता है, ठीक है। इंजेक्शन की सुई द्वारा एमनियोटिक द्रव्य को निकालकर उसमें उपस्थित कोशिकाओं की जांच की जाती है, ठीक है। जो भ्रूण या गर्भ होता है जब वह एमनियोटिक द्रव्य में होता है तो उस एमनियोटिक द्रव्य को हम सुई के द्वारा क्या करते हैं, निकाल लेते हैं और उसमें उपस्थित कोशिकाओं के बारे में हम क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए, निकाल कर कोशिकाओं की जांच की जाती है। इस जांच में घातक रोग व गुणसूत्रों के असामान्यताओं को देखा जाता है, ठीक है। यानी जब हमने उसमें उपस्थित कोशिकाओं का अध्ययन करेंगे या हम जांच करेंगे तो हम क्या करेंगे, हम जांच में क्या देखेंगे कि उनकी कोशिका में कोई घातक रोग तो नहीं है या उसके गुणसूत्रों में कोई असामान्यता तो नहीं है ना। ऐसा तो नहीं कि जो ह्यूमन बीइंग है उसमें 46 गुणसूत्र होना चाहिए तो हो सकता है उसमें 45 ही हो, या उसमें एक गुणसूत्र बढ़ गया उसमें क्या हो गया, 47 गुणसूत्र हो गया। यानी गुणसूत्र की असामान्यताओं को भी क्या किया जाता है, देखा जाता है, ठीक है, देखा जाता है, ठीक है। यदि किसी घातक रोग या गंभीर अव्यवस्था होने पर भ्रूण को नष्ट कर दिया जाता है, यानी जब हमने जांच किया, जब हमने चेकअप किया तो हमें पता चला कि भ्रूण में या जो गर्भ था उसकी जो कोशिका थी या जो गर्भ में बच्चा बनने वाला है उसमें क्या था, उसके गुणसूत्रों में असामान्यता थी या उसमें कोई घातक रोग था या और भी कोई अव्यवस्था थी, तो उस केस में हम क्या करते हैं, उस केस में हम उस गर्भ को नष्ट करवा देते हैं, ठीक है। जैसे मैं एक फॉर एग्जांपल के रूप में आपको दूं, जैसे हम कहते हैं कि अगर कोई एचआईवी, कोई अगर एचआईवी से पीड़ित महिला है तो उस एचआईवी से पीड़ित महिला को गर्भधारण नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर उस महिला को एचआईवी है तो उस महिला से एचआईवी उसके बच्चे तक क्या हो सकती है, ट्रांसफ़र हो सकती है।
इस केस में हम क्या करते हैं दोस्तों, इस केस में हम करते क्या है कि जो ये amniocentesis या उल्बवेधन टेक्निक है, इस टेक्निक से हम क्या करते हैं, ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि हो सकता है कि उस महिला में एचआईवी था तो हो सकता है कि उस बच्चे में भी एचआईवी क्या कर गया हो, ट्रांसफ़र कर गया हो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उल्बवेधन को हम करते हैं, यानी amniocentesis टेक्निक का हम यूज करते हैं। अगर मान लीजिए कि हमने देखा कि उस महिला के, अ, उस महिला से बच्चे में एचआईवी का वायरस ट्रांसफ़र कर गया, जो एचआईवी वायरस है वह ट्रांसफ़र कर गया, तो हम क्यों चाहेंगे कि कोई एड्स से ग्रसित बच्चा इस, अ, दुनिया में या आए, ठीक है। वैसे ही एड्स के पीड़ित यानी एड्स का अभी तक कोई इलाज संभव नहीं है, तो हम इसलिए क्या करते हैं, amniocentesis करते हैं। और हमने देखा कि एचआईवी आप जानते हैं एड्स एक क्या है, घातक रोग है। जब हमने इस घातक रोग को देखा तो हमने क्या किया, भ्रूण को डिस्ट्रॉय कर दिया, भ्रूण को नष्ट कर दिया, और इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, amniocentesis कहते हैं, या दोस्तों उल्बवेधन कहते हैं, ठीक है। तो बात समझ में आई। हमने आपको क्या क्या पढ़ाया आज, हमने आपको पढ़ा दिया सेरोगेट माँ क्या होती है, और हमने आपको पढ़ा दिया उल्बवेधन यानी amniocentesis क्या होती है, ठीक है दोस्तों। तो इन दोनों टॉपिक्स को देखिएगा, ठीक है। अगर, अ, अभी मैं देख ले रहा हूँ, अ, इसी लेक्चर में मैं अभी देखता हूँ, आपको कल कहा गया था, आपने कहा था सर जी एमटीपी पढ़ा दीजिए, ठीक है, यानी मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी क्या होती है, ठीक है। तो अब मैं इसे ट्राई करता हूँ, अभी मैं पढ़ाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए ठीक है, धन्यवाद। लेकिन, अ, उससे पहले अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, और, अ, लाइक कमेंट शेयर करते रहिएगा, ठीक है। और फिर भी मैं कह रहा हूँ, अगर आपको अभी भी कोई किसी टॉपिक में दिक्कत हो, परेशानी हो, तो आप कमेंट के माध्यम से आप मुझे बताइएगा, और वीडियो को पूरा देखा करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।